आस्पुर उप्खन शेत्र के लिम्डी में आदिवासी बस्ती के पास अचानक आग लग जाने से अफरात अफरी मज़ गई पासी बने मकानों में आग लगने से बचाने के लिए ग्रामिडों ने आग भुझाने का प्रयास किया लेकिन बढ़ती आग को देखकर सागवाडा से अगने शमन को बलाया गया प्राप्तु जानगारी के अनुसार लिम्डी गाउं में आदिवासी बस्ती के पास करीब 6 बजे अचानक आग लग गई जिसको बुझाने के लिए ग्रामिडों ने प्रयास किये लेकिन वन शेत्र में बढ़ती आग को देखकर सागवाडा फायर ब्रिगेट को सूचना दी गई सूचना पर सागवाडा फायर ब्रिगेट मौके पर पहुची फिर भी आग नहीं बुझी बात में डूंगरपुर से एक फायर ब्रिगेट को बलाय गया इसके बाद भी आग नहीं बुझने पर एक अगनी शमन सलुमबर से बलाय गई अगनी शमन दो दो बार पास के कुऊंगों से पाने भर कर आग पर छिड़काव करने लगी हाल आग पर काबू पालिया गया आग लगने के स्थान पर तीन आदिवासियों के मकान है जो आग लगने के कारण सहमे हुए है कि कहीं आग उनके घरों तक ना पहुँच जाए ग्रामिन भी उन घरों के पास ही डटे हुए है बनकोडा खोती वदाज में भी आग लगने से समाचार है सूशनपर तैसलदार उजवल जैन जिप्टी नोपाराम थाना अधिकारी सवाई सिंग लोडा सहित मौके पर मौजूद रहे ग्रामिन